यह जो खुबसूरत मायमी आप आज देख रहे हैं, इसकी शुरुवात हुई थी ड्रग मनी से यह शहर बना था कोकेन के पैसे से असि के दशक में जिन भी लोगों का अमेरिका में कोकेन से वास्ता था, उनका रास्ता मायमी से होकर जाता था सिर्फ यह शक्स ही लाखों डॉलर की कोकेन स्मगल करता था राइवल गैंक्स ड्रग्स की मुनाफ़े का हिस्सा पाने के लिए आपस में जूजते थे जिससे मायामी में सबसे ज्यादा कतल होते थे और यही आधार बना मेरे बच्पन के पसंदीदा टीवी शो का इसी से मुझे कोकेन अंडर वर्ल्ड की पहली जलक मिली इसमें पैसे, मारा मारी और इसके मश्यूर किरदारों ने मुझे बहुत आकरशित किया साधिक क्रॉकेट की फैशन चॉइसे सो थी मुझे अंदासा ही नहीं था कि दशकों बाद मायामी में फिर से स्मगलिंग इतना सर उठाएगी और मैं इन ट्राफिकर्स का पीछा कर रही होंगी यह स्मगलर फिर से पुराने रूट चालू कर रहे हैं पूरे सेंट्रल और साउथ अमेरिका को जोड़ना चाहते हैं यह यह कहानी है दुनिया के सबसे बदनाम और बेकाबू स्मगलिंग रूट्स में से एप की आपके पास कितने ड्रक्स है कोकेने कैसी चीज़ जिस देश को पालती है अमेरिका ने पिछले 40 साल ड्रक्स से जूझने पर अर्बों डॉलर खर्च किये हैं फिर भी कोकेन इतनी सस्ती और इतनी ज्यादा मिलने वाली चीज़ कैसे बनी पूलिस यूही किसे को नहीं पकड़ती खबरी बताते हैं कौन है वो लोग जो अमेरिका की पसंदीदा ड्रग डिलेवर करने के लिए अपनी जंदीकी दाओं पर लगा रही हैं मैं एसे बचाव के लिए रखता हूं ग्यानेट है मैं 4800 किलोमीटर के सफर पर यही जानने निकले हूं किन हरी पत्तियों से कैसे बनती हैं सफेद पंतियां रुक जाओ, यहाँ पर चेकिंग जरूरी है यह पुलिस का चेकपॉइंट है कैसे हैं आप सर? गुद मारिंग सर क्या आप मुझे अपनी आइडी दिखाएंगे? ठीक है सब ठीक है ना? एक सेकिंड रुकिए हम आपकी गाड़ी की तलाशी लेंगे, ठीक है? यह लिजे ब्लाक मार्केट्स की जाच परताल के सिलसले में कुछ चेकपॉइंट्स का सामना तो करना ही पड़ेगा आप क्या लेकर जा रहे हैं? फिल्मिंग है क्योश्टिंग का सामान है लेकिन घबराहट ज्यादा होती है जब आखरी चेकपॉइंट होता है जिसके बाद आप ऐसे इलाके में पहुँचते हैं जिस पर सरकार का नियंदर नहीं है यह लिज, शुक्रिए आप जा सकते हैं तो यह लोग ड्रग्स की आवाचाही रोकने की कुशिश कर रहे हैं हाँ, सही का हम क्योंकि एक फिल्म क्रू हैं इसलिए इन्होंने ज़्यादा तलाशी नहीं ले लेकिन अक्सर हर चीज की तलाशी होती हर चीज की, यहां तक की टायर्स की भी यह पूरी कारों धल पतल करके रख देता है यह लोग हमेशा यहां होते हैं हाँ, ऐसा ही है चेकपोइंट को पार करते ही हम ऐसे बेकावू इलाके में दाखिल हो गए जहां दुनिया की कुल कोकेन का करीब 20 पीस दी हिस्सा बनता है जो है व्रेम मुझे इस बात पर गर्ब नहीं है लेकिन हम सबसे अच्छी कोकेन बनाने वाले प्रोडूसर्स में शामिल है क्योंकि यहां कोकु की पत्तिया काफी ज्यादा मिलती है उन्हीं से कोकेन बनती है यानि कि यहां बनने वाले कोकेन की क्वालिटी अच्छी होती है बहतरीन इस दुनिया के बारे में मुझे बता रही है मेरे दोस्त सवीचेक, जो व्रेम में कई साल रह चुके हैं यहां ये लोग कोका की पत्यां सुखा रहे हैं अच्छा, तो ये जो पत्यां सुख रहे हैं सब कोका है ये कोका है, देख रहे हैं आप ये व्रेम में स्थानिय लोग हजारों सालों से कोका उगाते आए हैं लिकिन ये कोई आम फार्मिंग कम्यूनिटी नहीं है सब लोग साधन यहां हम लोग जूचते हैं अपराद से और उन लोगों से जो चोरी करते हैं और उन लोगों से भी जो अपराद करते हैं हम सैंटा रोजा में कानून लागू करेंगे हम है कमिटी ऑफ सेल डिफेंस इस पूरी घाटी में इस तरह की हथियार बंद ग्रुप्स का एक होक्म चलता है कोका फार्मर से सैनिक बने इन लोगों को ट्रीनिंग दी जाती है कि कैसे अपने संबुदायों और अपनी फजल की रक्षा करें तो यह है कोका कोका लीव्स मतलब ठीक है आप इसे इस तरह चबाते हैं क्या मैं भी इसे चबा लो यह ठीक रहेगा सिर्फ चबाना है निगलना नहीं है मैं चबा रही हूँ यह कहा रहे हैं कि इन्हें चबाना है निगलना नहीं है समझ गई इनका स्वात आम पत्ती जैसा है इससे मुझ थोड़ा सुन हो जाता है है ना जी जी क्योंकि इसमें ड्रग है समझ गई यहां परू में कोका लेव्स को उगाना और बेचना वैद है लेकिन अगर आप कोका की पत्तियों को प्रोसेस करके कोकेन बनाने लगें तो यह अवैद है इससे आपको ताकत मिलती है? जी हाँ, ताकत और हिम्मत ताकत और हिम्मत समझ गई शुरू में इंसानिकों को शाइनिंग पाथ नाम की एक बेरहम कम्यनिस्ट ग्रुप से टकर लेने के लिए बनाया गया था जो 1980 के दशक में काफी ताकतवर संगठन था इसके सदसे परू की सरकार को उखाड फेकने के लिए कई दशक से सिविल वार चलाते आए है स्मगलिंग से जुड़े मुख्य रास्तों पर शाइनिंग पाथ का कबजा है और ये अपने इलाके को बढ़ाने के लिए समुदायों पर हमला करते है ये ग्रुप कोका लीव्ज उगाने वालों, कोगीन बनाने और स्मगल करने वालों से उन्हें प्रोटेक्शन या सेफ पैसेज देने के नाम पर पैसा अइट दे है ये बात चिपी उई नहीं है कि शाइनिंग पाथ ड्रुग ट्राफिकिंग के बल पर ही टिका हुआ है बलकि व्रेम में तो हर किसी पर ये बात लागू है हमारी अबादी कोका लीव्स की विक्री से ही रोजी कमाती है यहाँ कोई प्रोड़क्ट नहीं है व्रेम में यही रोजी का एकलाउता जरिया है व्रेम की सियासत काफी पेजीदा है शाइनिंग पाथ के खिलाफ जूचने और अपने परिवारों को पालने के लिए पर हकीकत यह है कि व्रेम में कोका लीव्स का करीब 94 पीजदी हिस्सा ड्रग ट्राफिकर्स के पास जाता है यहाँ ड्रग ट्रेड छोटे छोटे फैमिली क्लान्स के नियंतरण में है यह साब अलग-अलग काम करती है और अजनभियों को शक की नजर से देखते है बाहरी लोगों को देखकर इन्हें लगता है कि वो अमेरिकन लौ एंफोर्स्मेंट के लोग है इसलिए मैं इस प्रोसेस के अंतिम चरण में दाखिल होने के लिए सिवेचे की मदद ले रही हूँ मेरे पास एक टेक्सी होती थी जिससे मैं लोगों को एक से दूसरे शहर ले जाता था कभी-कभी इनके पास सप्लाइज होती थी सप्लाइज माने कोकेन नहीं तो फिर सप्लाइज कोकेन में डालने वाली एक चीज है एसेड कोका लीव्स पर आपको ये तो मालूम था ना कि इससे कोकेन बनती है एक बार किसी के पास पांच कंटेनर ब्लीच के थे मुझे लगा इतने कपड़े कौन दोता है जब आपको पताचला कि मकसद क्या है उनका तो आपने क्या किया बस मन्जिल तक पहुँचा दिया पताचला कि सिवेचे का एक पूर्व मुसाफिर अभी कोकेन के धंदे में सक्रिया है वो एक ऐसे फैमिली क्लान का हिस्सा है जो कोका लीव्स को खरीद कर उनसे कोकेन पेस्ट बनाता है ये काम पेचीदा है सिर्फ भरोसा होने पर ही वो आपको इसे दिखाएंगे यहां से वहां कितनी दिर में पहुचते हैं एक घंटा इनका कॉंटाक्ट मुझसे मिलने को राजी तो हो गया लेकिन मुझे बहुत कम सूचनाई दी हमसे कहा गया कि हम शेहर से बाहर निकल कर आगी की इंस्ट्रक्शन्स का इंतजार करें तो हम इन कच्छी सडकों पर पहाडों में एक घंटे का सफर करेंगे हम दुएन्यों से मिलने जा रहे हैं जो एक ड्रग ऑपरेशन का मालिक है जिसने जंगल में हमें अपनी लैब में शूटिंग करने की इजासत दी है मुझे बस ये पता है कि मुझे वो जगा देखने के लिए हरी जंटी मिल गई है जहां से कोकेन अमेरिका तक 4800 किलोमेटर लंबा सफर शुरू कर दी है लेकिन फिलहाल हम वहां पहुँचने को लेकर नर्वस है हमें कहा गया है कि जब भी हमारी तरफ कोई कार आए या हम किसी ऐसे कस्पे से गुजरें जहां लाइथ हों तो हम अपने चेहरे चिपा लें क्योंकि ये बाहरी लोगों को नहीं देखना चाहते ताकि शक हो कैमरा नीचे गरूँ ये लाका काफी खतरनाक है हाला कि हमें इस कोकेन लैप को देखने की इचाज़त मिल गई है लेकिन वहां पहुचने के लिए हमें कई ऐसे इलाकों से गुजरना होगा जो दूसरे क्लैंस और मिलीशिया के हैं जिने नहीं पता कि हम कौन है क्यों आए है यहां पर रुपो एक उनट के लिए अपनी हैडलाइट दब करो तो मैं थोड़ी परिशान हूँ सड़के सुनसान है बहुत अंदेरा है तब ही अचानक एक आदमी हमें नजर आता है मैं समझने की कोशिश कर रहे हूँ यह कौन है क्या आप हमारे साथ चलने के लिए आए हैं? हाँ ठीक है, आप हाँ काम करते हैं, क्या काम करते हैं आप? हाँ, मैं एक कैमिस्ट हूँ इस पूरे आपरेशन की एक एहम कड़ी ये कैमिस्ट इस पहाडी सड़क पर घुप अंधेरे में खड़ा हुआ था कभी-कभी ऐसी बातें समझना मुश्किल हो जाता है सब कुछ सेफ है, यही जानने के लिए आप ऐसे अंधेरे में खड़े थे चलिए, अब चलते हैं ठीक है, चलते हैं अब लाइट्स बंद कर दो मेरे साथ आईए हम जंगल में जा रहे हैं ये हमारा कजबा है, तो आप अपनी लाइट्स बंद कर लीजिए ठीक है कजबे के लोग एक साथ काम करते हैं अगर कुछ भी गड़बड होती है तो सारे लोग इखठा होकर एक साथ बहार आ जाते हैं ये कह रहे हैं कि इनका कस्वा पास ही है अगर लोगों ने हमें देख दिया तो हमारे लिए मुश्किल हो जाएंगी ये लैब्स स्थानिय समुदायों की कमाई का जरिया है इनके बिना कोका लीव्स की मांग बहुत घट जाएगी इसलिए गाउं वाले इतनी एहतियात बरतती हैं देखा जाए तो हम उनकी रोजी रोटी के लिए खत्रा है कैमिस्ट ने मुझसे वादा लिया है कि मैं इस जगा का खुलासा नहीं करूँगी और मैंने उससे कहा है कि ऐसा ही होगा क्योंकि मुझे तो अपने पैर ही नहीं दिख रहे है तो इस इलागे का पता कितना नेरा है देखिया नेरा मैं ठीक हो, शुक्रिया तो यही है वो जगा? वाँ, बहुच गए है क्या ही है वो जगा? कमाल है मैं जूट नहीं बोलूँगी ऐसी जगों पर जाकर हमेशा दिल की धड़कने तेज हो जाती है यह है कोकेन पिट यहीं से इस मोटे मुनाफिवाली चीज की शुरुवात हो दी है जिसका बहुत बड़ा काला बाजार है लेकिन जब मेरे अंदर का रिपोर्टर थोड़ा शान्त हुआ तो समझ आया कि यह पूरा काम कड़ी महनत और साधारन सी केमिस्ट्री पर टिका है इस काम चलाओ लैब में अब यह लोग प्यॉरिफिकेशन की प्रक्रिया शुरू करेंगे शोद करताओं ने 150 साल से भी पहले ये पता लगा लिया था कि कोका लीव से कोकेन कैसे बनती है और अमेरिका के लोगों को 19. सदी में इस ड़क का पहला टेस्ट कोका कुला में मिला जिसके बाद 1914 में सरकार ने इस पर रोक लगा दी थी इसकी कन तो सपर्दस्थ है ये लोग इसके उपर वाले हिससे को अला कर रहे है जो फ्यूल है और नीचे वाला हिससा जो क्लियर लिक्विड है ड्रग्स उसी में है इसका रंग काफी गहरा है और ये नीचे वाला जो साफ हिससा है ये ये क्या है यही तो वो ड्रग है अच्छा यही ड्रग्स है यह लोग इसे क्लियर लिक्विड सूप कहते हैं आप यह बानी चक सकती हैं अच्छा यह आपके मुझ को एकदम सुन कर देगा त्राइ करना चाहेंगी नहीं शुक्रिया यह पूछ रहे हैं क्या क्या मैं इसे चू सकती हो यह जो लीजिए, उससे कुछ नहीं होगा पका कोई नुकसान नहीं है? हाँ, कोई नुकसान नहीं होगा यह ठंडा है ओ, देखिये इसे कमाल की चीज़ है यह सोचकर हैरानी होती है कि कुछ हफ़तों में यह जंगल सूप अमेरिका के कुछ लोगों के इस्तमाल में आ रहा होगा अब वक्त है आखरी चरण का इसे ठोस में बदलने का ज़्यादा वक्त नहीं है जल्दी करो अच्छा, इनके पास ज़्यादा टाइम नहीं है जल्दी काम करना होगा इस लाब पर बहुत से लोगों की रोजी टिकी है फिर भी सिवेचे का दोस्त हमें ये सब दिखा कर एक बड़ा जोखेम उठा रहा है तो जब कुछ पल के लिए कैमिस्ट यहां से गया तो मुझे चिंता होने लगी हमें फॉरण यहां से निकलना होगा ठीक है पर क्यों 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 कि लोगों ने हमें देख लिया है किसने देखा हमें गाउं के लोगों हमारे खबरी ने बताया कि गाउमालों को हमारे होने का पता चल गया है तो हम यह से फॉरन निकलना होगा ठीक है दोस्तों हमें यह से निकलना होगा ठीक है जल्दी से चलो जल्दी करो सब उच ले लिया चलो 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 उन्हाने कहा हमें सड़क पर केसी न नहीं, नहीं, चलो यहां से. अच्छे, बताओ, सब लोग आ गए हैं क्या? शुक्र है कि हम बिना किसी गड़बड के निकलाएं, लेकिन उत्तर की तरफ इन ट्रक्स का लंबा सफर अभी बस शुरू हुआ है. व्रीम में एक नए दिन की शुरुआत है. पिछली रात वाले कोका पेस्ट सख्त होकर इंट की शकल में बदल गई है. अब अगली चुनौती है, इन्हें घाटी से बाहर ले जाना. इसका सबसे आसान जरिया है विमान. लेकिन अब परू की सेना को संदिक्ध ड्रग फ्लाइट्स को शूट करके गिराने की इजासत है. एक और विकल्ब है, सड़क के जरिये से ले जाना. लेकिन सड़कों पर पुलिस के धेरों चेक पोस्ट होते हैं. ऐसे में इनको ले जाने का सबसे अच्छा तरीका होता है. बैक पैक. लैब चलाने वाले लोगों ने ही हमसे कस्बे के बाहर एक पकडंडी पर मिलने को कहा है. चो एंडीस की तरफ है. ठीक है. हम काफी लेके पीछे-पीछे हैं. हमारे आगी दो कार्ज चल रही हैं. ठीक है. हम पॉँच के. ठीक है. सब तयार है. ठीक है. मैं अपना हेड लैंप निकाल देती हूँ. इन लोगों को मुचिले रोस कहा जाता है. स्पैनिश में बैक पैकर. इनके बैक पैक्स, ब्रिक्स और पाउडर से भरे हैं. इन्हें कोकेन जगत का शेरपा कहा जाता है. मुझे जानकर हैरानी हुई की कल रात वाला केमिस्ट भी एक मोचिले रो है. तो ड्रक को ट्रांसपोर्ट करना इसे बनाने से कहीं ज्यादा खतरनाक है, न? हाँ, बिल्कुल. एक जगा से दूसरी जगा ले जाना ज्यादा खतरनाक है. इस जगा की उचाई एक हजार आट सौ तीस मीटर, यानि छे हजार फीट से भी ज्यादा है. अब ये पंधरा मिनट ही हुए है, और मेरी सांस भूल गई है. ठक गई हूँ. हाफ नहीं हूँ मैं, जब कि मेरे पास सांस लेने के लिए. आप बता सकते हैं कि ये आपके पास क्या है? हाँ, इसे मैं बचाव के लिए अपने साथ रखता हूँ. राइफल, इसके लबाँ आपके पास और क्या चीज़ है? मेरा पाइनपल. आप इसे पाइनपल क्याते हैं? हाँ, इस ग्रनेट को. इस धन्दे से जोड़ा हर इनसान हथियार बंद होता है. ऐसी पकडंडियों पर इन्हें विरोधी क्लान्स, ब्रश्ट पुलिस वाले और तमाम तरहा के चोर मिल सकते हैं. मैंने पूछा कि अगर इन पर हमला हो जाए, तो क्या होगा? जंग शिड़ जाएगी. बहुत खुंखराबा होगा. अपनी जान बचाने के लिए दुश्मन को मारना होगा. मैं परूर के पहाडों से मायामी के नाइट क्लब्स तक के कोकेन हाईवे को चान रही हूँ. सुबह चार बचे का वक्त है, और मैं कुछ युवाओं के साथ हूँ, जो अपनी जान खत्रे में डाल कर व्रेम वैली से 30 किलो कोकेन बाहर निकाल रही है. तो यह चीज़ें आप अपने साथ रखते हैं, टूना कैन, सॉल्टीन्स, यह प्लास्टिक है, जिसे अपने आपको बरसात में ढगते हैं, और यह है अलकोहॉल, इनका कहना है कि इसे अल्टिटूट सिकनस नहीं होती, क्योंकि उंचाई पर जाना होता है. और यह है ड्रग. इसकी कीमत है करीब 65,000 रुपे किलो, और अमेरिका में प्रोसेस होने के बाद इसकी कीमत हो जाएगी करीब 18,000 लग. आपके पास कितने किलो ड्रग है? हमारे पास 25 से 30 किलो है. यह सारी? यह सारी. कमाल है. तो इसका मतलब यह हुआ कि यह लोग अपने साथ करीब 5 करोड रुपे की रॉप कोकेन ले जा रहे हैं. यह है वो ड्रग, स्टोन. अच्छा, स्टोन. पत्थर जैसी. कोकेन पिट से हमें यही चीज मिलती है. पाउडर इसी से बनता है. यह है परुवियन कोकेन पेस्ट और दुनिया में इसकी बड़ी मांग है. ऐसी ही ब्रिक्स को, एसको बार, विमानसिक कोलम्बिया ले जाता था. इसे सूं कर दिखे? सूं कर दिखो? सूं कर? हाँ, बिलक मुली चीज लग रही है. सोच कर हैरानी होती है कि इसकी बचा से कितना खून खराबा होता है. तो अभी तक आपके साथ सबसे खतरनाक हादसा क्या हुआ है? हमें घेर लिया गया था. किसने घेरा? चोरों ने. कितने लोग थे? करीब दस. सब हतियार बन थे. मैं तो डर गय तो किसी को चोट पहुचा ही उनोंने? हाँ, कुछ की तो जान भी चली गई थी. तुमारे दोस्त थे वो? कितने थे? तीन लोग थे. ओ अच्छा. उस हमले में मरने वालों की क्या उम्र रही होगी? उननेस या बीस के इतनी ही उम्र होगी. जवान थे. जवान थे. हाँ, का जवान थे. हाँ, क्या ये काम करने वाले लोग छोटी उम्र के ही होते हैं? हाँ, अच्छा. आपकी उम्र क्या थी जब आपने ये शुरू किया? पंदरा का. सिर्फ पंदरा? और तुम? मैं सोला साल का था. तुमें क्या लगता है कि तुम कितने साल तक ये काम कर सकते हो? स डेंटिस्ट. हाँ, डेंटिस्ट बनूँगा. पर क्यों? कभी-कभी मैं तीवी पर एर्ट्स देखता हूं. लोग स्माइल कर रहे होते हैं. तो मुझे लगता है कि हम सब के दात ऐसे दिखने चाहें. ये मेरा सपना है. यानि तुम लोगों को खुशी देना चाहते हो? हाँ, उन्हें मुस्कुराते हुए देखना चाहता हूं. बहुत अच्छी बात है. ठेक है, अब ये लोग यहां से रवाना हो रहे हैं. इन लोगों को अपना सामान बंधते देख, मैं समंजस में हूँ. मुझे मालूम है कि ये जो कर रही है, वो अवैध है. और इन के इन के कारण तुनिया भर में लाखों परिवार तकलीफें जेलेंगे. लेकिन इनके साथ दो दिन बिताने के बाद, मुझे इनकी सुरक्षा की चिंता हो रही है. ये बच्चे हैं. और मेरे अपने बेटे से सिर्फ कुछ साल बढ़े है. ये सोचकर बुरा लगता है कि व्रेम म जोखी में डालनी पड़ रही है, ताकि अमेरिकन्स को ड्रग्स मिल सकें. ओके, ध्यान से जाना. शुक्रिया. उन्होंने बताया कि इनहें 12 गंटे और चलना है और उसके बाद थोड़ा आराम करेंगे और फिर और चलेंगे. तो अब आप लोगों से संडे को मुलाकात हमने इनके सफर के खत्म होने पर आपस में मिलने का प्लान किया, पर मुझे चिंता है. जंगल ट्रेल पर कुछ भी हो सकता है. इस काम में जिन्दगी खत्रे में डालनी पड़ती है. इन मोचिलेरोज के वादी से बाहर निकलने के साथ ही, कोकेन का दाम बढ़ जाता है. इनका इलाका तो ग्लोबल डिस्ट्रिब्यूशन नेटवर्क का सिर्फ पहला हिस्सा है. अकर मोचिलेरोज ये चड़ाई सही सलामत कर पाए, तो ये चीज़ को नए मालिक को बेचेंग और वो ड्रग्स कार के सरिये लीमा ले जाएगा, और फिर उत्तर में इसका सफर जारी रहेगा. हर बदलते मालिक के साथ दाम भी बढ़ेगा. स्मगलर्स, दाम में ट्रांस्पोर्ट और जोखिम का खर्च भी जोड़ते जाते हैं. साथी हर एक अपने हिस्से का मुनाफ़ अब ही लेगा. फिर ये कोकेन एक्वाडोर से कोलंबिया पहुच जाएगी, जो मेरी अगली मंसिल है. पहली नजर में टर्बो केरिबियन के किसी फिशिंग टाउन जासा लगता है. लेकिन यहां की हकीकत कुछ और है. जो हैरान कर देगी. लोगों का कहना है कि टरबो एक मौज मस्ती वाली जगह है. यहां लोग पीते हैं, पाटी करते हैं, और हो सकता है कि जल्दियां सडकों पर आपकी जान भी चली जाए. क्योंकि यहां पर ये लोग एक बहुत ही खतरनाक दुनिया में रहते हैं. टरबो में ज्यादा तर मच्छवारों की आबादी रहती है, लेकिन कोकेन का कारोबार इनका मुख्य धंदा है. ओलिवर शिमेग एक जर्मन फोटो जर्नलिस्ट है, जिनके कई दशक कोलम्बिया में ड्रग ट्रेड को डॉकिमेंट करते हुए बीते हैं. मर्याना में आपको बताना चाहूँगा कि कोलम्बिया से अमेरिका जाने वाली स्यादा थर ड्रग्स टवबो से होकर गुजरती है. अगर कोई समुद्र के जरीए, जी. स्मगलिंग करना चाहे, तो ये एक दम परफेक्ट जगह है. यहाँ पर कागो बोर्ट्स चलाने वाले लोग बहुत आसानी से मिल जाते हैं. अगर हम ऐसी किसी बोर्ट को देखना चाहें या उसमें राइड करना चाहें, तो… मैं यहाँ पिछले 21 साल से हूँ, और ड्रग काटल्स तक मेरी अच्छी पहुँच है. बस अब कुछ इस बात पर निर्भर है कि उन्हें हम पर विश्वास कितना हो पाता है. ओलिवर अपने लोगों का इस्तेमाल करते हैं, और मुझे शेहर के छोर पर मौजूद एक डॉक पर जाने को कहते हैं, बिना कैमरे के. लेकिन वादे के मताबिक हमारी मुलाकात एक बोट में दो कोकीन स्मगलर से हुई. मच्छवारे इस काम के लिए सही क्यों माने जाते हैं? अपने तजुर्बे की वज़ा से. और कानून भी मच्छवारों पर ज्यादा ध्यान नहीं देता. तो आप छुप-चाप अपना काम कर जाते हैं. यहां बहुत सारे हतियार बंद ग्रूप हैं, वो सब ही हमारी सर्विसेज लेते हैं, क्योंकि उन्हें अपने माल को लाने ले जाने के लिए स्पीड बोट्स की जरूरत पड़ती है. यह एक स्पेशल सर्विस है, एक चार्टर फ्लाइट की तरह. आज इन बोट्स में सामान नहीं है. स्मगलर्स अपने काम के बारे में तो बात करने को राजी हो गए, लेकिन वो मुझे प्रोड़क्ट के करीब नहीं जाने दे रहे. करोणों रुपे के जिन पेलोड्स को वो लाते ले जाते हैं, उन्हें विदेशी जनरलिस्ट को दिखाना बहुत जोकिम भरा हो सकता है. तो जब आप ड्रग्स ले जाती हैं, तो उन्हें बोट में छिपा कर रखते हैं? हाँ, फिशिंग नेट से ढग देते हैं, और ड्रग्स नीचे होती हैं. और लगता है जैसे आप फिशिंग कर रहे हैं, यह बिल्कुल, यह अपका सामान है. लेकिन असल में वो… असल में ड्रग्स ही होती हैं. कोकेन? यह, कोकेन. आप लोग इस तरह के पैंगा बोर्ट्स में ड्रग्स को क्यों ट्रांसपोर्ट करते हैं? ये सबसे तेज जरीया है लेरों पर ये किसलती चली जाती है अगर पॉलेस आपको देख ले तो आप क्या करेंगे? आप क्या करेंगे? हम ड्रग्स को पानी में फेकना शुरू कर देते हैं हम बोर्ट्स में कुछ भी नहीं छोड़ते फिर इन ड्रग्स का क्या होता है? वो सब खराब हो जाते हैं कभी-कभी माल के मालिक के साथ भी दिक्कते हो जाती हैं और आपकी जान भी जा सकती है हम इस इंटर्व्यू को यहां समुद्र की बीच में क्यों शूट कर रहे हैं? इस पूरे इलाके पर क्लान बेल गॉल्फो का कबजा है और उसके लोग इस इलाके पर नज़र रखते रहते हैं और हो सकता है कि शायद आप भी वो हमें देख रहे हो? इस वक्त भी? हाँ, बिल्कुल, वो छुपे रहते हैं कई अंजार मच्वारे भी एकाम कर सकते हैं इसलिए आप इतने घबराए हुए हैं जो में काम कर रहा हैं, ऐसा नहीं किया जाता उन्हें लगेगा कि आप हमें खबरी दे रही हैं हम खबरी हैं, बिल्कुल वो हम सब को मार सकते हैं देखो, वहाँ सामने एक बोट दिख रहे हैं वो एक मच्वारा है लेकिन हमें बताया गया है कि अगर कोई बोट आपके पास आए और वो मास्क खटाने लगें तो उनके ऐसा करने पर हमें कैमरे नीचे करने होंगे हमें उन्हें बताना होगा कि हम टूरिज्म पर शो कर रहे हैं यह लोग परिशान हो रहे हैं, तो हम इसलिए जा रहे हैं हाँ, क्योंकि यह मच्वारा है हम ऐसे लोगों पर अरोज़ा नहीं कर सकते हैं ठीक है, अभी अपने मास्क उतारने वाले हैं चलो, चलते हैं आप ठीक है मैं कोलंबिया के कोस्ट के नजदीक एक बोट में हूँ और मेरे साथ हैं दो घबराए हुए कोकीन स्मगलर्स ये पास से गुजरते एक मच्वारे की वज़ा से डर गए तो अब ये मुझे समुद्र में और आगे ले जा रहे हैं जहां बात करना शायद आसान होगा मुझे बताया गया कि ये सभी मच्वारे सभी लोग क्लैन के लिए काम करते हैं तो अगर उन्होंने इन्हें हमसे बात करते देख लिया तो क्लैन को बता देंगे वो और तब इनके लिए खत्रा हो सकता है अगर उन्होंने आपके बारे में बता दिया तो आपके लिए दिकत क्लैन डेल गोलफो कितना ज्यादा हिंसक है तो यह कहना गलत नहीं होगा कि यह काफी थाकतवर है किसी सूपर काटल की तरह यह तो मेक्सिको के ग्रूप से भी ज्यादा थाकतवर हो सकते है मैं जानती हूँ कि काटल लीडर्शिप तक पहुच बनाना बहुत बड़ा जोखिम का काम है कई दिन तक यह लगता रहा कि मैं इस कोशिश में काम्याब नहीं हो पाऊंगी लेकिन फिर एक दिन इजासत मिल गई अब मैं वही जा रही हूँ हमने बस पहला दाया मोर लिया है हमें काड़ी में है हमारे आगे वाली कार में क्लैन डेल गॉल्फों का इस इलाके का एक टॉप कमांडर बैठा है पता नहीं हम कहां चा रहे हैं पर हम कमांडर को फॉलो कर रहे हैं यहां पर मुझे कुछ क्या पहुंच गए हां सैनिक नजर आ रहे हैं एक सैनिक वाँ सामने भी है अरे बाबरे सिक्यूरिटी तो देखो ठीक है लेकिन हर कहीं मिलिटरी के नजर आने से हमारी घबराहाट थोड़ी बढ़ गई है हमें यहां देर नहीं करने चाहिए जल्दी चलो ठीक है जल्दी कीजिए हम पहुँच गए है एक रैंच हाउस है ठीक है वान टू आवाज आ रहे हैं जी मरियाना ठीक है शुरू कीजिए आप लोगों के साथ यहां रहकर हम जोखे मुठा रहे हैं इस काम में हमारे लिए बहुत खत्रा है हाला कि कमांडर और उसकी बॉडिगार्ड को ओलिवर पर भरोसा है लेकिन वो हमसे पहली बार मिल रहे हैं तो घबराय हुए है हमें नहीं मालूम कि आप लोग कौन हैं कहीं आप पुलिस वगेरा से तो नहीं है नई नई चिंता मत करिये हम पर भरोसा रखें जरा इसे देखें मैंने उन्हें अपने पिछले काम की कुछ तस्वीरे दिखाई जिनसे उन्हें हम पर भरोसा हो जाए कि मैं पुलिस से नहीं हूँ हाँ, पूछे, क्या पूछना है आखिरकार ये लोग इंटरव्यू के लिए राजी हो गए ठीक है, तो बताएए कितने लोग आपके लिए काम करते हैं यहाँ पर? इस समय मेरी टीम में तीन सो लोग है यह तो बहुत स्यादा है हाँ, बिलकुल कॉलंबिया में यहाँ क्लैन डेल गोल्फो कितना बड़ा है? कारोबार की आम दुनिया में इस शक्स को अपरेशन्स का वीपी कहा जा सकता है यह कॉलंबिया के जंगल में मौझूद एक फार्म हाउस से एक पीजीदा ग्लोबल क्रिमिनल नेटवर्क चलाने में मदद कर रहा है यहाँ आप कोकेन की कितनी मात्रा को हैंडल करते हैं? मैं नहीं जानता. बताओ कितनी होगी हैं? 1,000nos हर महिने या फिर हर साहिए? यहां से हर हफ़ते 1,000 kg कोचेन को सरती है सोंदर के रास्ते मायामी में कोकेन की इस हफ़तावार शिप्मेंट की कीमत होगी करीब दू अरब क्लान डेल गोलफो का टॉप कमांडर ओटोनियल कोलंबिया की जनता का सबसे बड़ा दुश्मन है और उस पर करीब 35 करोड रुपे का इनाम है वो सरकारी अधिकारियों का कतल कर चुका है और उसने एक नाइट क्लब में एक हथकुला फोड़ने का हुक्म दिया था वो अपने सैनेकों से पूरी वफादारी की उम्मीद करता है हमें ऐसे काम करने पड़ते हैं जम करना नहीं चाते हैं हमारा देल इसकी जाज़त नहीं देता लेकिन ओर्डर तो ओर्डर है अगर आप नहीं करेंगे तो आप मार दिये जाएंगे और मैं मरना नहीं चाता और मैं जीना चाता हूँ बातचीत के दौरान मुझे ये एहसास होने लगा कि काटल में इतना उचा रुद्वा पाने के बावजूद सुरक्षा की कोई गारंटी नहीं बेशक हम इस जगा पर हैं लेकिन लोगों को हमारा पता चल सकता है हमें मार सकते हैं ये लोग क्योंकि किसी की भी नजर हम पर हो सकती है और वो दूसरे लोगों को बता देगा तो अगर आपके लिए इतना खत्रा है तो आप यहां क्यों आए हैं हम यहां इसलिए हैं क्योंकि हम इस जंग से तंग आ चुके हैं हम लोगों को बताना चाहते हैं कि हमारा देश कैसा है दुन्या को बताना चाहते हैं कि हमारी जिन्दगियां कैसी है मेरी एक बेटी है जो चार साल की है हम भी अपने बच्चों को बड़े होता देखना चाहते हैं, हम भी आजाद जिंदगी चाहते हैं, ऐसी जिंदगी जिसमें सरकार से खत्रा ना हो, हमारे ही लोको द्वारा हमें मारने का डर ना हो, यानि एक नई जिंदगी शुरू करना चाहते हैं, अच्छा पैसा चाहते है पीछले कुछ बरसों में कोकेन की तस्करी बहुत उंचे मुकाम तक पहुँच चुकी है और ये लोग मुझे जो बता रही हैं, उससे लगता है कि ये बढ़ोतरी अच्छी नहीं। फिर भी ये देश दुनिया के कोकेन कारोबार का डिस्ट्रिब्यूशन सेंटर बना हुआ है। यहां से करीब आधी सप्लाई यॉरप, आफ्रिका, एशिया और आस्क्रेलिया तक पहुचती है। और बागी का हिस्सा जाता है अमेरिका। बशर्ति स्मगलर्स इन लोगों से बचे रह पाए। हमें अभी-अभी साउथ से नौर्ट की तरफ जा रही एक बोट नजर आई है। यह ड्रक राफिकिंग से जुड़ाए लाका है। आम तोर पर बारा मीटर से लंबी ऐसी बोट जिसमें केबिन और धेर सी जगा हो। उसमें आराम से काफी ड्रक्स छिपाई जा सकती है। अब इस बोट पर चड़ेंगे जिस पर ड्रक्स की स्मगलिंग का शक है। उसका एक मालिक होगा, उसके पास हाथियार भी हो सकते हैं और नहीं भी। एक दूसरे का ध्यान रखें, अपना काम ध्यान से करें और हर हालत में अपनी बात को मनवाए। पिछले पात साल में यूएस कोस्ट गार्ड ने समुद्र में कोकेन की रिकॉर्ड मात्रा को सब्द किया है। आज हम प्योर अंकट कोकेन की 6 मेंट्रिक टन्स, 9 मेंट्रिक टन्स और 20 मेंट्रिक टन्स मात्रा अफ्लोट करने वाले हैं। इसकी कीमत करीब 14 अरब रुपे होगी। इसके लिए वो तेज रफ्तार वाली पोर्ट, लो प्रोफाइल बोर्ट, यानि कोई समी सब्मर्सिबल या कोई फुली सब्मर्सिबल बोर्ट इस्तमाल कर सकते हैं, जिसके पास कमर्शिल लाइसेंस हो गूँग। किसी आफिसर के काम का सबसे खतरनाक हिस्सा वो होता है, जब उड्रक्स के शक वाली किसी बोर्ट पर कदम रखता है। एसे में स्मगलर्स के सामने एक मुश्किल विकल्ब होता है, कार्गो पानी में फेककर कार्टर का गुस्सा जही लें, या फिर जान बचाएं और वहां से भागने की कोशिश करें। अब हमें ये बताओ कि इस बोर्ट पर कोई हतियार अगेरा तो महीं है, ठीक है, हम आपकी बोर्ट पर आएंगे और उसकी जार्च परताल करेंगे, आप लोगों को सरकारी नियमों का पालन करना पड़ेगा, जो इस साइस की बोर्ट पर लागू होते हैं। मायामी से 226 किलोमेटर दूर, कोस्ट गार्ट ने एक संतिक्त स्मगलिंग बोर्ट का पीछा किया। संदिक जगा के लिए किराय पर लिया गया था, बोर्ट पर हर किसी ने आदेशों का पालन किया, और अगर बास रक्षा की हो तो ऐसी हालत में इससे अच्छा नतिजा कुछ हो ही नहीं सकता। ड्रग्स नहीं मिली, तो कोस्ट गार्ड आगे बढ़ जाती है। समुदर में ड्रग रनर्स को पकड़ना चुहे बिल्ली का खेल जैसा है। अब आप सोची कि इतने बड़े इलाके में पुलिस की सिर्फ तीन या चार कार गश्ट लगा रही हो और कोस्ट गार्ड हमारे शिप्स के जरीए यही काम कर रहा है। अमेरिका में इन ड्रग्स के दाखिल होने से पहले इनका यहीं पर जब्त किया जाना बहुत जरूरी है। वरना ये अमेरिका के अलग-अलग राज्यों में पहल जाएगी। पेट्रोलिंग के लिए इलाका इतना बड़ा होने के कारण सब को पकड़ना नामम्किन है। इतनी कोशिशों और रोजमर्रा के मिशन के बाद भी अमेरिका भेजी जा रही ड्रग्स का सिर्फ 10 फीसदी हिस्सा ही पकड़ में आ पाता है। कोखेन का बागी 90 फीसदी हिस्सा पकड़ में नहीं आता और वो अंधेरे की आण में बोर्ट्स के जरिये मायामी की तरफ बढ़ जाता है। कोखेन के बलपरपन पे इस शहर को 40 साल हो गए हैं लेकिन ड्रग्मनी अब भी यहां आ रहा है। ये कनवर्टिबल कार मेरे बचपन की एक मीठी याद से जुड़ी है। मैं कोख डीलर से मिलने साउथ बीच की तरफ जा रही हूँ और मुझे मायामी वाइस का आखरी अपिसोड याद आ रहा है। जब वो अपने बैजेज लोटाने का फैसला करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि ड्रग्स के खिलाफ जंग नहीं जीती जा सकती। कोगेन हाइवे पर 4800 किलोमीटर का सफर करने के बाद मुझे भी कुछ ऐसा ही लग रहा है। आप जो बेजते हैं वो आपके पास है? हाँ है मेरे पास। वो आपके पास अभी है ? हाँ मैं एसके कुछ बैग अपने साथ लाया है यह आम पاس जायसा लगता है मैं इसके कुछ पाउच लाया हूँ यह देखिए। यह जेका ड्रकेस जास है क्योंकि वा pedir तो मैं इस तरह मुनफ़ा कमाता हूँ अगर देन अच्छा हो तो मैं पच्पन ग्राम तक बेच देता हूँ जो मुझे पढ़ती है लग भग देड़ लाख में और अगर आप इसे बेचें तो आप क्या कमाएंगे चार से साड़े चार लाख तक इसे बेचने में कितना वक्त लगता है यह तीन दिन में बिख जाती है बड़े आराम से यानि तीन दिन में आप कमा लेते हैं करीब दो लाख रुपे एक दिन में करीब पचास से पिछाते में सार रुपे क्या आप प्योर कोकेन बेचते हैं य आज की पिढ़ी को तो ये चाहिए ही. हर कोई पाटी करने के लिए मायम ही आता है. वो इस पाटी सिटी में पाटी करना चाहते हैं, मस्ती करना चाहते हैं. यह यहां की लाइफ का हिस्सा है. आधी रात बीच चुकी है, और डीलर मुझे अपना काम दिखाने पर राजी हो गया. मशर्ती मैं उसके नियमों का पालन करूँ. तो हम वहाँ अपने कैमरे नहीं ले जा सकते. वो इसी बात पर सहमत हुआ है कि हम कार में ही रहेंगे और यहीं से शूटिंग करेंगे. आप इसे बेचते कैसे हैं? खुद को बद छिपाया रखना होता है. इस काम में सबसे आगे रहना पड़ता है. क्योंकि हो सकता है कि लोग आपको भसाने की कोशिश करें. 0.357 Magnum, 15 सेंटीमीटर बैरल वाली. यह मेरी पासंदीता पिस्टोल है. आपने इसे यूस किया है? नहीं, इस बारे में मैं कुछ नहीं का हूँगा. ठेक है, उसे एक फोन आया है. और वो कहीं जा रहा है. वो अंदर चला गया है. पिलाल, मैं सारा काम टेक्स्ट मेसेज़िस के जरिये ही करता हूँ. मेरे पास एक बर्नर फोन है, एक अंट्रेसिबल फोन. ठेक है, वो हमारी तरफ आ रहा है. मैं ज़रा चेक करती हूँ क्या खेर क्या हो रहा है. एक हफते में आप कितने लोगों को ड्रॉक्स बीचते हैं? एक हफते में... मेरे ख्याल से 75 लोगों को? ये तो गाफी ज्यादा है. माली इतना अच्छा है. आपको पकड़ी जाने का डर नहीं होता? हाँ, आप डर लगने लगा है क्योंकि मेरे एक फैमिली है. लेकिन क्या करूँ, मुझे भी तो कुछ कमाना ही है. खर्चा चलाना है घर का. अब इसका जरीए चाहे कोई भी हो. ये एक छोटी सी कुर्बानी है. मैं अपनी जमानत के लिए थोड़ा पैसा अलग रखता हूँ. अगर कुछ हो जाए, तो अपना बचाव कर सकूँ. बहुत कम लोग जानती होंगे कि एक किलो कोकेन को अमेरिका तक पहुँचने में किस तरह का सफर तै करना पड़ता है. या ये किन-किन हाथों से उकर गुजरती है. लेकिन शुरू से आखिर तक ये जिन रास्तों को तै करती है, उसे शकले देता है सिर्फ पैसा. ये बात मायामी की सडकों पर भी उतनी ही साफ है, जितनी कोलम्बिया की बोट्स पर या परू की जंगल बोट्स पर. ठीक है, रुक जाओ. ये लोग यहाँ हैं. इधार रेम में कैमिस्ट और डेंटिस्ट बनने की इच्छा रखने वाले दोनों युबा, तीस किलो ब्रिक्स लेकर नौर्थ की तरफ बढ़ रहे हैं. बाकी के लोग कहा हैं? वो पहुंच नहीं पारे हैं. एक घायल हो गया. और एक बीमार हो गया, तो वो वापिस सिला गया. वो पहुंच आया पर नहीं? अब तक तो नहीं पता. ये काम ऐसा ही है. आप जान जूखे में डालते हैं और गड़गण होने पर जान कमा देते हैं. और ये कोकेन तुम दुबारा फिर कब लेकर आने वाले हो? पंदरा दिन में. अच्छा, पंदरा दिन में फिर ये काम करोगे तुम. मैं बस यही काम करता हूँ. पूरी इस बिशनी निखी में सिर्फ इसी तरह पैसा कमा हूगा है। दुम्स udah दूनीया में सबसे आसान जर्या है कोकेन. कोकेन कभी खत्म होगी। इसके खत्म होने का सवाल ही नए है। ये तब ही खत्म होगी जब दुम्स खत्म होगी.